दोस्तों, मेरे लैपटॉप को चार साल हुए हैं और इसकी जो बैटरी है वो अब कम बैकअप देने लगी है। मतलब मैं 100 परसेंट चार्ज भी करता हूँ ना तो जितना बैकअप मुझे मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है। तो इस वीडियो में आ, मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप अपने बैटरी लैपटॉप की जो बैटरी है इसका हेल्थ चेक कर सकते हो। इसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पे सर्च में आपको टाइप करना है कमांड प्रॉम्प्ट, या फिर आप सीएमडी भी कर सकते हो। ठीक है, कमांड प्रॉम्प्ट आप टाइप करोगे, उसके बाद आपको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर ये आपको कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको एक कोड जो है वो टाइप करना है, बहुत ही आसान है। देखिए पावर, उसके बाद C F G space oblique battery report, ठीक है, इतना आपको यहाँ पे टाइप करना है और एंटर मार लेना है। अब जब आप एंटर करोगे ना तो दोस्तों इसने दिखाया है कि आपका यहाँ पे पाथ जो है C Windows system 32 battery report dot H T M L में एक फाइल यहाँ पे सेव करी गई है और उसमें आपका बैटरी का जो भी हेल्थ है वो वहाँ पे पेस्ट किया हुआ होगा या फिर उस फाइल में दिया हुआ होगा। तो हमें इस रिपोर्ट को यहाँ पे इस जो पाथ दिया है इस पे चले जाना है। ठीक है दोस्तों, तो आपको ये जो powercfg स्पेस ये जो बैटरी रिपोर्ट है ना, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी ये जो स्पेलिंग है इसकी आपको मिल जाएगी, आप वहां पर देखकर टाइप कीजिएगा, आपको यहाँ पे टाइप करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो इसको मैं अभी एग्जिट कर लेता हूँ। ओके, ये हमारा सीएमडी एग्जिट हो गया। उसके बाद हम चले जाएंगे दिस पीसी में। दिस पीसी में यहाँ पे सी में चले जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है विंडोज़ में। ठीक है, यहाँ पे विंडोज़ नाम का फोल्डर होगा, विंडोज़ फोल्डर में जाइए। उसके बाद सिस्टम 32, ठीक है, यहाँ पे देखिए सिस्टम 32 है, इस पर आपको डबल क्लिक कर लेना है और यहाँ पे फाइल होगी आपकी बैटरी के नाम से। ठीक है, हम यहाँ पे सर्च करेंगे बैटरी इस प्रकार से, ओके, और एंटर मारेंगे। अब जैसे बैटरी हमने सर्च किया ना दोस्तों, यहाँ पे देखिए बैटरी रिपोर्ट एच पे हमें क्लिक कर लेना है। ओके, तो यहाँ पे बैटरी रिपोर्ट एच पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपकी फाइल खुल जाएगी और दोस्तों आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि मेरे बैटरी जो है यहाँ पे इसकी जो कैपेसिटी है 41,753 यहाँ पे वैट आवर इस प्रकार से, मिली एम्पियर वैट आवर इस प्रकार से आपको दिख जाएगा। और एक्चुअल में यानी कि फुल कैपेसिटी जो है मेरी है thirty three thousand two hundred eighty seven. ठीक है, इस प्रकार से इसने जो कैपेसिटी दिखाई। मतलब अगर आपका 41,753 से कम है, इसका मतलब है कि आपकी बैटरी ख़राब होने लगी है। तो कितनी परसेंट बैटरी ख़राब हुई है ये चेक करने के लिए आपको यहाँ पे कैलकुलेटर ओपन कीजिए। ओके, और कैलकुलेटर पे जाइए। कैलकुलेटर पे आपको दोस्तों करना ये है कि यहाँ पे जितने भी डिजिट दिए गए हैं ना, इनको हम कॉपी कर लेते हैं। ओके, और यहाँ पे करेंगे इसको पेस्ट।
ठीक है, और दो ज़ीरो हम यहाँ पे लगाएँगे क्योंकि हमें बैटरी परसेंट जो है वो हंड्रेड में यहाँ पे कन्वर्ट करनी है। इसके बाद दोस्तों हमें इसे यहाँ पे डिवाइड करना होगा, ठीक है, किससे डिवाइड करेंगे, यहाँ पे देखिए जो डिज़ाइन कैपेसिटी हमने दी हुई है इसको हम कॉपी कर लेते हैं और इससे हम यहाँ पे इसको करेंगे डिवाइड। ओके, और यहाँ पे इज इक्वल टू देखिए मेरी सेवेंटी नाइन पॉइंट सेवेंटी टू मतलब 21 परसेंट battery health जो है वो ख़राब हो चुकी है। यानी कि अब इसी हिसाब से बैटरी जो है दोस्तों ख़राब हो जाएगी। अगर यहाँ पे आपकी 90 प्रतिशत से ज़्यादा दिखती है तो आपका बैटरी बैकअप दोस्तों अच्छा होगा, ठीक है, आपको बैटरी के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। लेकिन मेरा यहाँ पे 21 परसेंट जो है, यानी कि चार साल के हिसाब से मेरा लैपटॉप की जो बैटरी है वो काफ़ी अच्छी है। अगर आपका यहाँ पे और भी ज़्यादा बैटरी, अगर आप नया लैपटॉप लेना चाहते हो या फिर सेकंड हैंड लैपटॉप लेना चाहते हो तो ये रिपोर्ट आपके बड़े ही काम आने वाला है, क्योंकि अगर उसमें बहुत ज़्यादा बैटरी आपकी ख़राब दिखती है तो आप उस हिसाब से उस लैपटॉप का प्राइस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार के और टेक्निकल के ट्रिक्स देखने के लिए, व्हाट्सएप के ट्रिक्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।